सूच क्या रही हो देखो भई तील बड़ी क्लियर है ऐसे तो बारा घंटे बाद मेरा वकिल यह आंकर कुई न कोई तमाशा तो खड़ा करी देगा लेकि क्या है ना कि मैं ऐसा नहीं चाहती मैं स्कांडल्स नहीं चाहती क्योंकि स्कांडल्स मेरे प्रोफेशन के लिए ठीक नहीं है ना मैं चाहती हूँ कि पुलिस खुद बखुद मुझे बरी कर दे वो भी ओफिशिली क्लीन चिट दे कर आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रही हूँ देखिए मैं आपको बता दूँगी कि लड़का या लड़की पतले में आप मुझे इस सारे जंजट से पार निकालो अगर कोई प्रोप्लिम हो गई तो औरे पंदरा साल से हूँ इस प्रोफेशन मेठी यार समझी कोई प्रोप्लिम ही होगी का यह गो चेक करो ठीक से में कनेक्शन चेक करो मिल्गे बैंडल को मिल्गे लगा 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 लाखों करोडों का खेल है यह बच्चा चाहिए तो रखो नहीं चाहिए तो मैं हूँ ना मैडम सर यह सब मैडम सर कुछ नया करने का ट्राइ कर रही थी आप अपना बताईए मैडम सर हमें आपसे कुछ कहना था हाँ बोलिये आपको शक था ना कि वो डॉक्टर अर्चना जेंडर टेस्ट का क्राइम करती है हाँ वो करती है वो खुद हमसे कह रहे थी कि यहीं कुछ औजार और मशीन मंगवा कर हमको बताएगी कि हमको लड़का होगा या लड़की बस बदले में हम उसको यहां से निकाले बीना कोई F.I.R. के हाँ तो ये तो अच्छी ख़पर है ना पुश्पा जी आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा और हमें शायद एक और मौका भी मिल जाए अर्चना नागर का कनफेशन निकलवाने का नहीं मेडम सर हम ये टेस्ट नहीं करेंगे क्या मतलब? मतलब ये कि कोई चाहिए इसे गल्ती कहे या पाप लोग इसे ताने दें अगालिया हम इसे दुनिया में लाकर रहेंगे हम अपने बच्चे का जेंडर टेस्ट नहीं कराएंगे मेडम सर लड़का हो या लड़की ये हमारा बच्चा है और हम अपने बच्चे को इस दुनिया में लाकर ही रहेंगे फिर चाहे कुछ भी हो जाए काश हमारे देश की सारी ओरते जो खुद कभी ना कभी सिच्वेशन से गुजरती ही हैं आप जैसा सोच पाती और ऐसे हिम्मत पैदा कर पाती लेकिन पुषपा जी अब वक्त आगया है कि आपको सच पता चले और सच तो ये है कि आप प्रेगनेंट नहीं हैं ये सब एक नाटक था ये क्या कह रही हैं हम गर्वत ही नहीं है नहीं ये सारा नाटक रचा गया था अर्चना नागर से उसका कनफेशन हासल करने के लिए अच्छा हुआ मैडम सर आपने बता दिया कि हम गर्वत ही नहीं है मगर हमको ना आप से एक शिकायत है आप वो डॉक्टर के खिलाफ इतनी बड़ी प्लानिंग कर रहे थे और आपने हमको बताया क्यों नहीं अरे हम तो ऐसी अच्छी एक्टिंग कर लेते ना कि दो मिनिट में उससे सारा कनफेशन निकलवाते है की नहीं आप हाँ और हाँ बच्ची का बाप चुना वो भी बुद्धा नवाब तो का रित्यक रोशन चुने आपके लिए आईडिया करिश्पा मैडम का ही था अच्छा हमको लगाई था ये इतना वाईयात आईडिया ना इनके ही दिमाग से आ सकता है पॉइंट यह है कि हमें अर्चनानागर का कनफेशन नहीं मिला कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ और जो थोड़ा बहुत रिकॉर्ड हुआ भी था वो टेक्निकल एरर की वज़े से डिस्ट्रॉय हो गया और पुष्पा जी आपकी आपकी स्किल्स को देखकर हम दुबारा रिस्क नहीं ले सकते सो अनिस्टली हमारे पास अर्चनानागर की अगेंस्ट कुछ भी नहीं है ना कनफेशन ना कोई रिपोर्ट और ना ही कोई F.I.R हम हार गए नहीं मेडम सर आप हारी नहीं है मैं लिखवाँगी F.I.R देखिए मेडम लास्ट वार्निंग देने आये है कानूनन बेल अक्सेप्ट कर दीजिए और हमारे कलाइन को छोड़ दीजिए कानूनन वर्ना भूल जाएए वकील सार आपकी कलाइन तो गई लंबा F.I.R बदल चुकी है बिलकुल और अब कानूनन आपकी कलाइन पर सिर्फ चोरी का ही नहीं अबोर्शिन, जेंडर टेस्ट और मेडिकल मैल प्राक्टिसेज का भी इलजाम वो भी विटनेस के साथ पुष्पाजी जरा F.I.R रेजिस्टर का उद्गाटन कीजिए येस माडम सिर् सब इंस्पेक्टर करिश्मा सिंग, कानून का इंसाफ तो हो गया? अब जरा इंसानियत का इंसाफ हो जाए जी माडम सिर् इसलिए वकील साब आप जल्द से जल्द अपने लिए एक नवया क्लाइन डून लीजे हम जरा चाय पी कराते हैं हम जरा आप आपे जल्द से जल्द से उल्द अवया क्याब चिम्स भीजे खर्ये औरी जरा आप ज्रते हैं ईु będą पारां लाए झाल झाल